हेलो एवरीवन दोस्तों, नमस्कार, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज़रूरी मुद्दे पर। और दोस्तों ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट योगी सरकार ने एक बहुत बड़ा तोहफा दिया है उन सभी लोगों को जिनका जो है बिजली विद्युत बिल से संबंधित कोई समस्या थी। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर कि किसी का यहाँ पर घरेलू बिजली के बिल है, नलकूप का बिजली के बिल है, और कोई एफ आई आर हुआ है या फिर चोरी से लंबित बिजली का बिल है। दोस्तों ऐसे बिल में 75% दोस्तों यहाँ पर 75% का छूट मिला है, जो कि एक बहुत बड़ी अपडेट है। ओ टी एस जिसको बोलते हैं दोस्तों, ठीक है, वन टाइम सेटलमेंट। और ये पहली बार ये इतना बड़ा ये एक बार और फिर से ये सुविधा दिया गया है। तो इस सुविधा का लाभ लगभग सभी आ, सभी लोगों को उठाना चाहिए। देखिए यहाँ पर चलिए मैं डिटेल बात करते हैं, आखिर छूट जो दोस्तों आया हुआ किस तरह का छूट आया हुआ है। देखिए समस्त विद्युत भार के घरेलू, वाणिज्यिक, निजी नलकूप, निजी संस्थान, औद्योगिक श्रेणी विद्युत उपभोक्ताओं के लिए एवं चोरी के प्रकरण में भी जुर्माने की राशि में छूट। <clears throat> यह योजना तीन चरणों में अवधि में लागू होगा। मतलब कि जो चोरी कर रहा हो, अगर एक लाख रुपए का अगर उसके ऊपर जुर्माना लगा हुआ हो तो पच्चीस हज़ार रुपये में सेटलमेंट हो जाएगा, ठीक है। इस तरह की बात आई है एक तरह से। दोस्तों यहाँ पर ये तीन तरह की जो है, तीन तरह के स्टेप हैं, तीन चरण में होंगे। प्रथम अवधि यहाँ पर आठ से लेकर तीस नवंबर तक आएगा, जिसमें सबसे अधिक छूट मिलेगा। द्वितीय अवधि एक, एक से लेकर पंद्रह दिसंबर तक, तृतीय अवधि सोलह से लेकर के इकतीस दिसंबर तक। तो ये तीन चरण में होंगे। और जो दोस्तों यहाँ पर जो आ, जो यहाँ पर क्वेश्चन आए हुए हैं, चलिए हम दिखाते हैं ओ टी एस का। ये पी डी एफ इसका डाउनलोड कर लेंगे और डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर ये पूरा डिटेल इसका खुल जाता है। एफ के क्यू दोस्तों होता है फ्रिक्वेंसली आस्क्ड क्वेश्चन, जो कि क्वेश्चन लगा बार बार पूछे जाने वाले होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये डाउनलोड हो चुका है और यहाँ पर आपको दिखाते हैं कि किस तरह से यहाँ पर देखिए ये सभी चीज़ें यहाँ पर डिस्क्रिप्शन है, सारा चीज़ ठीक ठाक यहाँ पर देखिए है। और जो छोट दोस्तों यहाँ पर देखिए लिखा ओ टी एस दो हज़ार तेईस का अधिकतम लाभ उठाने हेतु मुझको किस तिथि तक पंजीकरण करना होगा। तो ये ये जो योजना है ना, ये जो दोस्तों योजना है, ये बकाये का तीस परसेंट देना होगा, ठीक है। पच्चीस परसेंट मतलब यहाँ पर देना होगा, टोटल पाँच परसेंट यहाँ पर सामान शुल्क वगैरह जो होता है। तीस नवंबर दो हज़ार तेईस तक पंजीकरण राशि जमा करने वाले व्यक्ति को अधिकतम लाभ होगा, बकाये का तीस परसेंट, ठीक है, बस देना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ओ टी एस योजना दो हज़ार तेईस का लाभ प्राप्त करने हेतु कहाँ संपर्क करना होगा। किसी भी दुकान पर, कैश काउंटर पर, जन सेवा केंद्र पर आप जाएंगे, वहाँ जाकर के आपका हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर जो नलकूप वाले हैं उनको भी मिलेगा।
अगर दोस्तों आपके ऊपर एफ आई आर हो चुका है, न्यायालय में लंबित है, तब भी यहाँ पर आपको आपको यहाँ पर लाभ मिलने वाला है। यहाँ पर देखिए कह रहा है कि मेरा दो लाख तिरसठ हज़ार रुपये बकाया है, क्या ओ टी एस का योजना में तीन चार किस्तों में पैसा जमा करने की छूट मिलेगी? तो दोस्तों बिल्कुल हाँ मिलेगी। अगर एक का किलोवाट कनेक्शन था उसके अनुसार यहाँ पर बारह किस्तों में यदि तब होता है एक मुश्त अथवा बारह किस्तों में, एवं यदि भार एक किलोवाट से अधिक है तब एक मुश्त अथवा छः किस्तों में बकाया जमा कर सकता है। इस तरह का है। इसका दोस्तों यहाँ पर ओ टी एस योजना दो हज़ार तेईस की अवधि कब तक है? तेईस आठ नवंबर दो हज़ार तेईस से लेकर के इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक का है, ठीक है। तो ये आप लोग काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कोई संभावना नहीं है, अवधि इसकी कोई बढ़ने वाली नहीं है। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों आ, बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं कहाँ पे आपको पंजीकरण करना है। अधिशासी अभियंता या फिर एस डी ओ कार्यालय में आप जा कर के कर सकते हैं, विभागीय खंड उपखंड में या अगर कार्यालय में कर सकते हैं, या फिर जन सेवा केंद्र या फिर कैश काउंटर में कहीं से भी पंजीकरण करा सकते हैं। बहुत ईजी है पंजीकरण कराना। तो ये वीडियो मैंने, बहुत लोग बोल रहे होंगे कि ये वीडियो मैंने क्यों बनाया। दोस्तों ये वीडियो मैंने ये बनाया क्योंकि ये ऊर्जा विभाग से संबंधित है और बहुत ही इम्पोर्टेंट है। देखिए यहाँ पर बिजली चोरी वालों को भी यहाँ पर राहत दिया गया है, ठीक है। तो मतलब कि देखिए पैंतीस परसेंट मतलब कि पच्चीस परसेंट यहाँ पर देना होगा और दस परसेंट यहाँ पर सामान शुल्क। तो इस तरह से ये उपभोक्ताओं को छूट मिलने वाला है, ठीक है। सामान शुल्क यहाँ देखिए होता है जो एक्स्ट्रा जिसको बोलते हैं राजस्व शुल्क, वो उसमें कोई छूट नहीं है, बाकी ये सब कुछ यहाँ पर छूट दिया जा रहा है। तो इस योजना का जल्दी जल्दी लाभ उठाएं। अगर आपके जान पहचान में कोई भी हो उनको बताएं, और जो पहली छूट है ना, पहला जो स्टेप है, चरण है, उसमें लाभ लें। धन्यवाद।